So hello my dear students, तो इस वीडियो में हम Exercise 1.3 का क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। आई होप आपने फर्स्ट वीडियो में ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को समझा होगा कि टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग क्या होता है, राइट। देखो सेकेंड क्वेश्चन है, you know that one by seven equals to zero point one four two eight five seven and ये जो लाइन है ना इसको हम बार बोलते हैं, ठीक है। इस बार का मतलब होता है कि ये जो नीचे नंबर लिखे ना वो रिपीट होंगे, सेवन के बाद अगेन one four two eight five seven, फिर ये नंबर आता जाएगा, तो इस बार का मतलब ये होता है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा है can you predict what decimal expansion of two by seven, three by seven, four by seven, five by seven and six by seven are without actually doing the long division, if so how. ठीक है, इन्होंने बोला है बिना लॉन्ग डिवीजन किए आपको बताना है कि ये कैसे होगा। हिंट भी दिया है, study the remainders while finding the value of one by seven carefully. बहुत ही इजी है। देखो इन्होंने ऑलरेडी हमें वन बाई सेवन का मतलब बता रखा है। सो, अगर आपको वन बाई सेवन की वैल्यू पता है तो two by seven, three by seven इनकी वैल्यू तो बता ही बता ही सकते हैं कैसे। सो, देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ पे हमें वन बाई सेवन की वैल्यू क्या गिवन है, zero point one four two eight five seven, ये हमें वैल्यू गिवन है वन बाई सेवन की, ठीक है। बार का मतलब समझ में आया कि यही नंबर बार बार रिपीट होंगे, बार मतलब बार बार रिपीट होंगे। सो, हम टू बाई सेवन को किस तरीके से लिख सकते हैं, two multiply by one by seven, right. So one by seven की वैल्यू तो हमें पता ही है, तो two multiply zero point one four two eight five seven, two eight five, sorry मैंने उल्टा लिख दिया, फाइव है और ये सेवन है, ठीक है। अब इस पे बार है तो बार लिख दो। अब टू का मल्टीप्लाई इसमें करोगे तो क्या आएगा, टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन का हमारे पास फोर आया, टू फाइव जा टेन प्लस वन इलेवन आया, टू एट जा सिक्सटीन प्लस वन सेवनटीन तो सेवन हो गया, टू टू जा फोर, फोर प्लस वन फाइव हो गया, है ना, एंड टू फोर जा एट एंड टू वन जा टू, ठीक है। तो two eight five seven one four इस पे बार एंड जीरो पॉइंट लगा दो। सो हमारे ये आंसर हो गया। अब थ्री बाई सेवन को कैसे लिखेंगे, थ्री बाई सेवन को हम three into one by seven लिख सकते हैं। So three into seven, three into zero point one four two eight five seven और इस पे बार, ठीक है। अगेन इसका मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री सेवन जा, थ्री सेवन जा क्या होता है ट्वेंटी वन, थ्री फाइव जा fifteen plus one seventy plus two seventeen हो जाएगा, थ्री एट जा सिक्स, थ्री एट जा क्या होता है twenty four plus one twenty five, ठीक है, थ्री टू जा सिक्स प्लस टू एट हो जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व का टू हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, एंड यहाँ पे पॉइंट तो जीरो पॉइंट हो जाएगा और इस पे बार हो जाएगा, राइट। अब again four by seven, four into one by seven, Four into zero point one four two eight five seven, इस पे बार मल्टीप्लाई करोगे तो हमारे आंसर क्या आ जाएगा, five seven one four two eight, इस पे बार और यहाँ पे पॉइंट ये। अगेन फाइव बाई सेवन, उसको हम कर सकते हैं सिक्स बाई सेवन। सो हमारा आंसर इस तरीके से आ जाएगा, वो मल्टीप्लाई करके आप लिख सकते हो। इन शॉर्ट मेरा कहने का मतलब वो था कि अगर आपको किसी एक की वैल्यू दी है एंड उसी सेम में हमें सिर्फ टू थ्री का मल्टीप्लाई करना है तो बिना एक्चुअल डिवीजन किए हम बता सकते हैं कि हमारा आंसर इस तरीके से आएगा। ठीक है, फाइव बाई सेवन का फाइव का मल्टीप्लाई इसमें कर लो, बहुत ही आसानी से आ जाएगा, राइट। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे। Express the following in term of P by Q where P and Q are integers and Q is not equals to zero. So again Q zero नहीं हो सकता, और क्योंकि हम रेशनल नंबर के फॉर्म में लिख रहे हैं जिसमें एक कंडीशन होती है क्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकता। एंड यहाँ पे हमें इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। एंड ये अगेन बार है, तो बार का मीनिंग फिर से बता दूं कि वही नंबर रिपीट होंगे। तो 0.6 है तो सिक्स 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 कितना भी लिख सकते हो आप, बार मतलब बार बार रिपीट होगा। सो, इसको भी हम देखते हैं। So write down first question जो कि है 0.6 पे बार, बार का मतलब वही नंबर रिपीट होगा। सो, हम इसको कैसे लिख सकते हैं, zero point six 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 and so on. ठीक है, कितने भी सिक्स लिख सकते हैं। अब देखो पॉइंट के बाद जो नंबर है ना, जितने नंबर के ऊपर बार होता है उतने जीरो वन के बाद उतने जीरो का मल्टीप्लाई होता है। ठीक है, अभी आगे और कंटिन्यू करते हैं। तो हम इस नंबर को मान लेंगे एक्स की value. So let x equals to zero point six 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 and so on. अब मैंने बताया कि पॉइंट के बाद जो नंबर है और उस जितने नंबर पे बार है उतने का मल्टीप्लाई करना है। लेट से यहाँ पे एक ही नंबर है उसके ऊपर बार है, सो हम टेन का मल्टीप्लाई करेंगे। तो हम लिखेंगे multiply both side by ten, क्योंकि एक ही नंबर पे बार है। ठीक है, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। सो एक्स इसमें यहाँ पे 0.6 को हमने एक्स मान लिया, एक्स की वैल्यू ये है तो टेन इंटू एक्स। ठीक है, तो एक्स में टेन का मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें भी टेन का मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन एक्स हो जाएगा इक्वल्स टू, इसमें टेन का अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सिक्स पॉइंट के इधर आ जाएगा तो six point six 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 and so on. ये हमारा इक्वेशन नंबर फर्स्ट था, ये हमारा इक्वेशन नंबर सेकंड हो गया। इसके बाद क्या प्रोसेस होता है, हमें सब्ट्रैक्ट करना होता है। Subtract equation first from equation second, right. Two में से फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट करना है। टू क्या है, टेन एक्स, तो टेन एक्स में से हमें एक्स को सब्ट्रैक्ट करना है। इधर six point six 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 so on में से zero point six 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 so on को सब्ट्रैक्ट करना है, राइट। अब देखो टेन एक्स में से एक्स जाएगा तो हमारा आंसर नाइन एक्स आ जाएगा। एंड यहाँ पे पॉइंट के पहले जो है जीरो है तो जीरो को सिक्स में से सब्ट्रैक्ट करोगे सिक्स ही आएगा। एंड ये दोनों नंबर सेम है, six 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 six, तो इसका तो जीरो आ जाएगा, तो जीरो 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 कोई मतलब नहीं है इसका।
हमारे पास नाइन एक्स की वैल्यू सिक्स आई तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? सिक्स अपॉन में नाइन हो जाएगी, ठीक है? जिसको हम लिख सकते हैं जीरो पॉइंट सिक्स के बार बराबर है किसके? सिक्स अपॉन नाइन के। आई होप आप सभी बच्चों को ये फर्स्ट क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। बस ये ध्यान रखना है कि जितने नंबर पे बार है उतने ही टेन का मल्टीप्लाई होगा। एक पे बार है तो एक जीरो, दो पे बार है तो यहाँ पे हंड्रेड हो जाता है, राइट। अब इसी तरीके से हम सेकेंड क्वेश्चन देखेंगे जो कि है जीरो पॉइंट फोर सेवन पे बार, सेवन पे ही बार है सिर्फ, ठीक है। तो हम इसको कैसे लिखेंगे? Zero point four seven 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 and so on, ठीक है। अब यहाँ पे हम लेट एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? Let x equals to zero point four seven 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 and so on. X की वैल्यू हमारी ये हो गई। अब दोनों साइड हम मल्टीप्लाई करेंगे किसका? टेन का ही करेंगे। इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट नाम देंगे। टेन का क्यों? क्योंकि सिर्फ एक ही नंबर पे बार है, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई यहाँ पे multiply both side by ten, right. Ten का मल्टीप्लाई एक्स में होगा तो टेन एक्स इक्वल्स टू इसका मल्टीप्लाई इसमें करोगे, सो मैंने बताया पॉइंट के बाद जो एक नंबर है वो इधर आ जाएगा क्योंकि टेन का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये आपने सीखा होगा। तो four point seven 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 and so on हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि टेन का मल्टीप्लाई, अगर हंड्रेड होता तो फोर सेवन इधर आ जाता पॉइंट के, राइट। अब ये इक्वेशन नंबर हमारा टू हो गया। सेकेंड, उसके बाद क्या प्रोसेस क्या है? Subtract equation one from equation two, one को टू में से सब्ट्रैक्ट करना है। सो, जो है टू कौन सा है? टेन एक्स, तो ten x minus x equals to four point seven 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 minus zero point four seven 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 को सब्ट्रैक्ट करना है। अब देखो यहाँ पे टेन एक्स में से एक्स जाएगा, नाइन एक्स आ जाएगा, और यहाँ पे देखो seven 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 तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, राइट। यहाँ पे एक सेवन और लिख लो क्योंकि यहाँ पे फोर डिजिट है तो यहाँ भी फोर डिजिट आप बना सकते हो, है ना। अब देखो सेवन सेवन में से जाएगा तो जीरो हो गया, जीरो, लेकिन एक सेवन में से फोर जाएगा तो थ्री आ जाएगा, और यहाँ पे फोर के नीचे जीरो है तो फोर ही आएगा, तो हमारा आंसर फोर पॉइंट थ्री आ गया, ठीक है। सो हम नाइन एक्स की वैल्यू ये आ गई तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? फोर पॉइंट थ्री अपॉन में नाइन, ठीक है, फोर पॉइंट थ्री अपॉन में नाइन। हम इसको कैसे लिख सकते हैं? ये भी कर सकते हो, पॉइंट को यहाँ से रिमूव करके नीचे जीरो लगा दो, सो हमारा फोर्टी थ्री अपॉन में नाइनटी आंसर आ जाएगा। सो हम लिखेंगे जीरो पॉइंट फोर सेवन पे बार बराबर है forty three upon nine zero के। ये हमारा सेकेंड क्वेश्चन हुआ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है यहाँ पे जो कि है zero point zero zero one और इन तीनों पे बार है। तीनों पे बार का मतलब है कि हम इसको कैसे लिख सकते हैं, zero point zero zero one zero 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 sorry one zero zero one, इस तरीके से रिपीट होता जाएगा, ठीक है। बार का मतलब यही होता है। क्या करना है यहाँ पे, हम मानेंगे लेट x की वैल्यू, इसको हम x मान लेंगे, x की वैल्यू ये है, लिखो zero point zero zero one zero zero one and so on चलता जाएगा। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गई। अब मल्टीप्लाई किसका करेंगे, ध्यान दो कितने नंबर पे बार है यहाँ पे, multiply both side by thousand. क्यों? क्योंकि तीन नंबर पे बार है तो वन के बाद तीन जीरो हो जाएगा। अब दोनों साइड अगर हम थाउजेंड का मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे थाउजेंड एक्स हो जाएगा, थाउजेंड एक्स बराबर हो जाएगा, इस थाउजेंड का मल्टीप्लाई यहाँ करोगे, राइट, तो ध्यान दो ये जो तीन नंबर है ना इधर आ जाएंगे तो वन हो जाएगा, one point zero zero one zero zero one, इस तरीके से ये चलता जाएगा। थाउजेंड का मल्टीप्लाई इसमें करोगे तो वन जीरो जीरो हो जाएगा ना, सॉरी जीरो जीरो वन होगा तो ये जीरो का मतलब ही नहीं, इसके बाद जीरो जीरो लगा दो तो कोई मतलब नहीं है। सो ये one point zero zero one zero zero one इस तरीके से हो जाएगा। आप कैलकुलेशन भी करके देख सकते हो। अब यहाँ पे ये टू हो गया, अगेन सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्ट टू में, सब्ट्रैक्ट वन फ्रॉम टू, ठीक है, equation one from equation two. One क्या है यहाँ पे, ये है और टू ये, तो यहाँ पे thousand x minus x equals to ये लिखना है one point zero zero one zero zero one minus ये लिखना है zero point zero zero one zero zero one and so on. देखो इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आएगा, नाइन नाइन एक्स आ जाएगा, बराबर होगा ये और ये तो सेम है पॉइंट के बाद, तो ये जीरो हो जाएंगे, लेकिन हमारा वन आंसर बचेगा, one point zero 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 आ जाएगा क्योंकि ये पूरा नंबर सेम है, राइट। अब यहाँ पे ninety nine x equals to है वन के, सो एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, one upon nine nine nine. So हम लिख सकते हैं zero point zero zero one पे बाहर बराबर है वन अपॉन ट्रिपल नाइन के, ठीक है। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर थ्री भी क्लियर हुआ होगा। देखो इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर फोर भी है, express zero point nine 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 in the form of P by Q. Are you surprise by your answer with your teacher and classmate, discuss why answer make sense. देखो बहुत ही इजी है। देखो जीरो पॉइंट नाइन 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 का मतलब है जीरो पॉइंट नाइन पे बार, राइट। फिर से हम उसी मेथड से करेंगे जैसे हमने क्वेश्चन नंबर थ्री में ये तीनों क्वेश्चन किया है। सो ध्यान से देखो यहाँ पे क्या लिखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री में हम, सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर है zero point nine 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 and so on इन्होंने ये क्वेश्चन दिया है, ठीक है? इसको क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पे? लिखो यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट नाइन पे बार। लिख सकते हैं ना इसको? सो, फिर से हम मानेंगे let x equals to zero point nine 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 and so on ये फ़र्स्ट इक्वेशन हो गया हमारा ठीक है? सो, हम मल्टीप्लाई करेंगे किसका? टेन का क्योंकि एक ही नंबर पे बार है ना। सो, लिखो multiply multiply both side by ten ten से मल्टीप्लाई करेंगे तो ten into x ten x हो गया। और टेन इंटू इसको करोगे तो nine point nine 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 and so on ये हमारा टू हो गया। सब्ट्रैक्ट करना है हमें टू माइनस वन मतलब टू में से वन को सब्ट्रैक्ट करना है। टू में से नहीं मतलब ये इक्वेशन है इक्वेशन टू है, ठीक है? तो ten x minus x equals to nine point nine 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 ठीक है? Minus zero point nine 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 ये सो ऑन है राइट टेन एक्स में से एक्स जाएगा तो हमारे पास नाइन एक्स आ जाएगा। और ये तीनों सेम है, ये तीनों सेम है तो हमारा nine point zero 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 and so on आ जाएगा। अब क्या है, nine x equals to nine है तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, नाइन अपॉन नाइन, जो कि आंसर हमारा वन हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास वन आ गई तो इसका मतलब है जो उन्होंने लास्ट में पूछा है, are you surprise by your answer with your with your teacher and classmate को डिस्कस करना है उनके साथ। तो यस हम सरप्राइज़ हुए। क्यों? कभी भी अगर आपको इस, ऐसा लिखा हुआ दिखता है तो हम उसको मानेंगे कि वो वन है, क्योंकि वो बहुत ही क्लोज है वन के। सो, यहाँ पे लिखो the answer the answer make sense as zero point nine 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 is very close to is very close to one. ठीक है, बहुत ज़्यादा क्लोज है वन के। That's why we can say we can say that zero point nine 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 so on equals to है वन के। सो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर हो जाता है। सो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर फाइव से कंटिन्यू करेंगे। जो भी होता है लाइक ज़्यादा लेंथी वीडियो ना हो सो दैट आप बोर ना हो तो हम दो दो तीन तीन क्वेश्चन को लेके चलेंगे। एंड प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, मुझे और क्या इम्प्रूव करना चाहिए। ठीक है? बाय वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो।